आकाशवाणी मध्य प्रदेश से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं प्रशांत सेंगर। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। पूर्व प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव और चौधरी चरण सिंह सहित चार हस्तियों को मिला मरणोपरांत भारत रत्न सम्मान। भारतीय जनता पार्टी ने सत्ताईस सदस्यों की चुनाव घोषणा पत्र समिति बनाई, राजनाथ सिंह होंगे अध्यक्ष। आज प्रदेश भर में रंगपंचमी की धूम, जुलूस में निकले बड़ी संख्या में हुरियारे। और प्रदेश के कई हिस्सों में बादल छाए रहने और कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश की संभावना। और अब समाचार विस्तार से। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आज नईदिल्ली में राष्ट्रपति भवन में आयोजित समारोह में पूर्व प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव और चौधरी चरण सिंह सहित कृषि वैज्ञानिक एम एस स्वामीनाथन और बिहार के दो बार मुख्यमंत्री रहे कर्पूरी ठाकुर को मरणोपरांत देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया। अलंकरण समारोह के दौरान पुरस्कार विजेताओं के परिवारजनों ने पुरस्कार प्राप्त किए। अलंकरण समारोह में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़, प्रधानमंत्री NARENDRAMODI, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और अन्य गणमान्य व्यक्ति उपस्थित थे। राष्ट्रपति कल नई दिल्ली में पूर्व उप प्रधानमंत्री लालकृष्ण आडवाणी को भी देश का शीर्ष नागरिक पुरस्कार प्रदान करेंगे। भारत रत्न देश का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है और ये सम्मान असाधारण और उल्लेखनीय सेवा के लिए प्रदान किया जाता है। भारतीय जनता पार्टी ने लोकसभा चुनाव के लिए चुनाव घोषणा पत्र समिति का गठन किया है। समिति का अध्यक्ष रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को बनाया गया है और संयोजक वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन होंगी। सत्ताईस सदस्यीय समिति में मध्य प्रदेश से मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव और पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को शामिल किया गया है। वहीं सह संयोजक महाराष्ट्र से पीयूष गोयल को बनाया गया है। समिति में अर्जुन मुंडा, भूपेंद्र यादव, अर्जुन राम मेघवाल, किरण रिजिजू, अश्विनी वैष्णव, धर्मेंद्र प्रधान, भूपेंद्र पटेल, हिमंत बिस्वा सरमा, विष्णुदेव साय, वसुंधरा राजे, स्मृति ईरानी, जुएल ओराम, रविशंकर प्रसाद, सुशील मोदी, केशव प्रसाद मौर्य, राजीव चंद्रशेखर, विनोद तावड़े, राधामोहन दास अग्रवाल, मनजिंदर सिंह सिरसा, ओपी धनखड़, अनिल पाटनी और तारिक मंसूर सदस्य होंगे। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने बताया है कि आदर्श आचार संहिता के दौरान 19 अप्रैल की सुबह सात बजे से 1 जून की शाम साढ़े छह बजे तक निर्वाचन के संबंध में किसी भी प्रकार के एग्जिट पोल का आयोजन तथा प्रिंट या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में इसके परिणाम का प्रकाशन या प्रचार अथवा किसी भी तरह के किसी भी तरह से इसका प्रचार प्रसार करने पर पूर्णतः प्रतिबंध रहेगा। लोकसभा चुनाव की तारीखें पास आने के साथ ही मतदाता जागरूकता के कार्यक्रम और अन्य प्रशासनिक तैयारियाँ भी निरंतर जारी हैं। प्रदेश के शहडोल जिले में मतदान का प्रतिशत बढ़ाने के लिए मतदान केंद्रों पर चुनावी पाठशाला का आयोजन कर लोगों को मतदान का पाठ पढ़ाया जा रहा है। ये पाठशाला हर मतदान केंद्र पर लगाने की तैयारी है। फिलहाल जयसिंह नगर विधानसभा क्षेत्र के कुछ गांवों में चुनावी पाठशाला का आयोजन किया गया है। यहाँ के ग्राम टेटका में जागरूकता रैली का आयोजन किया गया है।
वहीं पलसऊ गाँव में चौपाल लगाकर ग्रामीणों से शत प्रतिशत मतदान करने की अपील की गई है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी मध्यप्रदेश अनुपम राजन ने बताया है कि लोकसभा निर्वाचन कार्यक्रम के अनुसार दूसरे चरण के लिए नाम निर्देशन पत्र दाखिल करने की प्रक्रिया जारी है। दूसरे चरण में आज सात अभ्यर्थियों ने नाम निर्देशन पत्र प्रस्तुत किए। अब तक कुल आठ अभ्यर्थी नाम निर्देशन पत्र दाखिल कर चुके हैं। श्री राजन ने बताया कि पहले चरण के लिए भरे गए नाम निर्देशन पत्रों की वापसी के बाद अट्ठासी अभ्यर्थी चुनाव मैदान में हैं। नाम वापस लेने के अंतिम दिन आज उन्नीस अभ्यर्थियों ने अपने नाम निर्देशन पत्र वापस ले लिए। लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र सतना के लिए आज दो अभ्यर्थियों ने अपने नामांकन रिटर्निंग ऑफिसर अनुराग वर्मा को प्रस्तुत किए हैं। इनमें गणेश सिंह ने भारतीय जनता पार्टी से और अजीत सिंह ने People's Party of India Democratic से नामांकन भरा। बैतूल संसदीय क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी और सांसद दुर्गादास उइके ने आज अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। वहीं आज दो प्रत्याशियों ने नामांकन पत्र प्राप्त भी किए हैं। इस प्रकार दो दिन में कुल आठ नामांकन क्रय किए गए हैं। समाचारों में वक्त हो चला है एक छोटे से अंतराल का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR NEWS Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा AIR न्यूज़ ऐप पर भी समाचार सुन सकते हैं।
अंतराल के बाद एक बार फिर आप सभी का प्रादेशिक समाचारों में स्वागत है। प्रादेशिक समाचार एकांश आकाशवाणी मध्य प्रदेश द्वारा लोकसभा चुनावों में शत प्रतिशत मतदान सुनिश्चित करने के लिए जनता की आवाज़ आकाशवाणी के साथ नामक एक खास कार्यक्रम शुरू किया गया है। इसमें हम आप लोगों द्वारा मतदान के लिए की जा रही अपील को शामिल कर रहे हैं, जिससे अन्य श्रोता भी मतदान के लिए प्रेरित हों। आप भी अपनी आवाज़ में मतदान के महत्व पर केंद्रित अधिकतम 40 सेकंड का एक बढ़िया सा वीडियो संदेश रिकॉर्ड करिए और हमारे WhatsApp number nine four zero six five two three zero three five पर अपने नाम और निवास स्थान के नाम के साथ भेज दीजिए। हम आपके संदेशों को प्रतिदिन समाचारों के साथ प्रसारित करेंगे और हाँ, आप भी मतदान अवश्य करिएगा। आइए अब सुनते हैं जबलपुर जिले के आनंद शर्मा और सौरभ चौधरी का संदेश।
आओ चलो करें मतदान, हर मतदाता की एक अलग पहचान। आप भी मतदान अवश्य करें। सौरभ चौधरी, जबलपुर, मध्य प्रदेश। जय भारत।
आओ चलो करें मतदान, हर मतदाता की एक अलग पहचान। जय भारत। आप भी मतदान अवश्य करें। आनंद शर्मा, जबलपुर, मध्य प्रदेश।
रंगपंचमी का पर्व आज प्रदेश भर में उमंग, उत्साह और परंपरागत तौर पर मनाया गया। इंदौर में रंगपंचमी के अवसर पर आज रंगों से सराबोर विश्व प्रसिद्ध गेर का आयोजन किया गया। यहाँ के टोरी कॉर्नर से राजबाड़ा तक निकाली गई इस गेर में लाखों की संख्या में हुरियारे और नागरिक शामिल हुए।
मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने भी रथ से रंगों की बौछार कर हुरियारों का उत्साह बढ़ाया। राजधानी भोपाल सहित प्रदेश के अन्य स्थानों में जहाँ बड़े बुजुर्गों ने रंग गुलाल लगाकर रंगपंचमी मनाई, वहीं बच्चों ने भी एक दूसरे को पिचकारी से रंग डालने का उत्साह दिखाया। हमारे विदिशा संवाददाता ने बताया है कि यहाँ नगर के प्रमुख मार्गों से जुलूस निकाला गया। इस दौरान रंग की टंकियों से खूब रंग गुलाल खेला गया। जुलूस गुप्तेश्वर मंदिर से प्रारंभ होकर बड़ा बाजार, तिलक चौक, माधवगंज, हॉस्पिटल रोड और नीमताल होते हुए वापस गुप्तेश्वर मंदिर में संपन्न हुआ। आयोजकों ने बताया कि विदिशा में सार्वजनिक होली का ये उत्सव पिछले 80 वर्षों से मनाया जा रहा है। उधर खंडवा स्पार्कल ने रंगपंचमी के अवसर पर रंगोत्सव कार्यक्रम का आयोजन वृंदावन विहार कॉलोनी में किया। प्रदेश के सतना और गुना जिले में भी रंगपंचमी का त्यौहार पूरे उत्साह के साथ मनाया गया। धार के ऐतिहासिक स्मारक भोजशाला का एएसआई टीम द्वारा लगातार सर्वे कार्य किया जा रहा है। आज नौवें दिन भी सर्वे का कार्य किया गया। आज प्रातः आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ INDIA के अपर महानिदेशक प्रोफेसर आलोक त्रिपाठी के नेतृत्व में सर्वे दल ने भोजशाला परिसर में सुबह आठ बजे प्रवेश किया। गौरतलब है कि एएसआई द्वारा पिछले आठ दिनों से वैज्ञानिक आधार पर भोजशाला का परीक्षण किया जा रहा है। प्राप्त जानकारी के अनुसार सर्वे में विशेषज्ञ अधिकारियों के विभिन्न चार दल परिसर में अलग अलग कार्यों को अंजाम दे रहे हैं। और अब बात मौसम की करते हैं। मौसम विभाग ने आज से देश के पूर्वोत्तर हिस्सों में फिर से तेज वर्षा और तूफान की आशंका व्यक्त की है। पश्चिमोत्तर भारत में भी कल तक हल्की से मध्यम वर्षा तथा आंधी तूफान की भविष्यवाणी की गई है। पश्चिमी हिमालयी क्षेत्र में कुछ जगहों पर भारी वर्षा का भी अनुमान व्यक्त किया गया है। मौसम विभाग ने कहा है कि अरुणाचल प्रदेश, असम और मेघालय में कई स्थानों पर भारी बारिश और बर्फबारी हो सकती है। वहीं मौसम विभाग के अनुसार मध्य प्रदेश के कई हिस्सों में बादल छाए रहने और कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश होने की संभावना है। राजधानी भोपाल में भी आज मौसम बदला हुआ है। सुबह से ही बादल छाए हुए हैं। मौसम विभाग ने जबलपुर, रीवा, शहडोल संभाग में शहडोल संभाग में कहीं कहीं बौछारें पड़ने और राजगढ़, बैतूल, सागर, पन्ना, टीकमगढ़, दमोह और छतरपुर जिलों में मौसम शुष्क रहने का अनुमान जताया है। और अब इस बुलेटिन के कुछ समाचार संक्षेप में। नीमच जिले में केंद्रीय नारकोटिक्स ब्यूरो द्वारा अफीम तौल का कार्य आज से शुरू किया गया है, जो आठ अप्रैल तक चलेगा। लोकसभा चुनाव में शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए शहडोल में चार आदतन बदमाशों को जिला बदर किया गया है। इंदौर जिले के कलेक्टर और जिला दंडाधिकारी आशीष सिंह ने इंदौर जिले के शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों को जल अभावग्रस्त क्षेत्र घोषित किया है। लोकसभा चुनाव में बरती गई लापरवाही को लेकर जबलपुर जिला निर्वाचन अधिकारी ने चार अधिकारियों को निलंबित कर दिया है, जबकि तेरह को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है। और आगरमालवा नगर पालिका ने संपत्ति कर वसूली में प्रदेश में तीसरा स्थान हासिल किया है। इसके लिए प्रदेश शासन द्वारा नगर पालिका को सात लाख बीस हजार रुपए स्वीकृत कर पुरस्कृत किया गया है। प्रादेशिक समाचारों के इस बुलेटिन में अभी इतना ही। आज्ञा दीजिए, नमस्कार।